नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे वर्ल्ड बुक एंड कॉपी राइट डे के बारे में यह दिन लोगों में किताबों के पढ़ने के प्रती रुची उत्पन करने और उनके कॉपी राइट से समंदे अधिकारों को बतानी के लिए मनाया जाता है जब हम कोई किताब लिखते हैं तो उस पर हमारा कॉपी राइट होता है यानि कि उस पर हमारा पूरा अधिकार होता है कि हमारी इजाजत के बिना कोई भी व्यक्ति उसका अनुवाद नहीं कर सकता है और ना ही उसमें किसी प्रकार की छेड़ चार कर सकता है तो इसे ही कॉपी अप्रेल 1995 को मनाया गया था इसे UN के सभी मेंबर देश मनाते हैं मीगुल डी सर्वेंटेस नाम की प्रसित लेखक को शर्दांजली देने के लिए इस्पेन के विबिन किताब बेशने वालों ने 23 अप्रेल सन 1923 को पहली बार विश्विपुस्तक दिवस मनाया था इसके बाद 1992 में UNESCO ने 23 अप्रेल की तारीक को प्रतिवश्विपुस्तक दिवस के रूप मनाने के लिए निश्चित कर दिया गया इसी तारीक का चुनाओ करने का कारण ये था कि इस दिन कई लेकों की जन्म इवंपुर्ण तिति होती है गौर तलब है कि 23 अप्रेल को ही विलियम शेक्स्पियर और इंका गार्सिला सो डीला वेगा की डेथ अन्वर्सरी होती है ये भी एक सयोग है कि शेक्स्पियर और सेर्वेंटेस भी एकी समय मरे थे यानि कि 23 अप्रेल सन 16-16 को लेकिन वो दिन एक नहीं थे क्योंकि स्पेन उस समय ग्रिगेरियन कलेंडर का इस्तमाल करता था और इंग्लैंड जूलियन कलेंडर का इस हिसाब से देखें तो शेक्स्पियर सेर्वेंटेस के मरने के 10 दिन बाद मरे थे आहम इसके कुछ मैटमोन फैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं स्वीडन में सन 2000 और 2011 में ये दिन 13 अप्राइल को मनाया गया था यूके आइरलेंड में यह दिन मार्च के पहले थरस्डे को मनाया जाता है और 23 अप्राइल को यूके और आइरलेंड में वर्ल्ड बुक नाइट भी मनाई जाती है जिसका आयोजन डीडिंग एजनसी नाम की एक संस्था करती है यहां 100 से अधिक देशों में मनाया जाता है आहम इसकी थीम्स के बारे में बात कर लेते हैं हर साल इसकी थीम्स बुकसे से पढ़ने से सम्मंदित रहती है सन 2018 में इसकी थीम्स थी पढ़ना ये मेरा अधिकार है 2015 में इसकी थीम्स दुनिया को पढ़ो 2014 में इसकी थीम्स तेज बुनो और किताबे पढ़ो अहम जान लेते हैं कुछ महतपूर कथन जो की बड़े-बड़े व्यक्तियों के द्वारा कहे गए है थॉमस जेफर्सन ने कहा था कि बुद्धी के किताब में पहला अध्या इमानदारी है अबराहिम लिंकर ने कहा था जो बाते मैं नहीं जानता वो किताबों में है और मेरा परमित्र वो व्यक्ति होगा जो मुझे वो किताब पढ़ने को देगा जो मैंने आज तक नहीं पढ़ी होगी तो दोस्तों आज हमने जाना वर्ल्ड बुक एवं कॉपिराइट डे के बारे में या दिन प्रतिवर्ष 23 अप्राइल को मनाया जाता है और इसकी शुरुबात 1997 में 23 अप्राइल को यूएन के द्वारा की गई थी तो आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में हमाया चैनल को लाइक से शेर करते रहें और आपके जिन दोस्तों को इस प्रकार की जानकारी के आश्यक्ता है उन्हे से जबूर शेर करें धन्यवाद